दोस्तो मैं hand sanitizer खड़िदने के लिए medical store में गया तो पता चला कि out of stock है और जो भी है वो 500 रुपे के नीचे है नहीं मतलब बड़ा file है तो दोस्तो फिर मैं घर आया फिर घर आके मैंने YouTube में चेक किया कि घर में hand sanitizer बनाने के लिए क्या-क्या करना होता है तो दोस्तो मैं बहुत स तो बहुत जगह पर अलग-अलग तरीके से बोला जा रहा है लेकिन कौन सा सही है कौन सा गलत है यह हमें पता ही नहीं चला तो इसके चलता फिर मैंना research कि फिर मुझे पता चला कि डबलू एच ओ जो वाल्ड वाल्ड हेल्ट ओर्गनेशन जो होता है उन्होंने अल्रडी ए बहुत आसान तरीके से वीडियो कर अच्छा लगे तो लाइक बोटन को प्रेस कर दीजेगा और मेरे चैनल में अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजेगा और इस वीडियो को आप जो है एक भालत के जिम्मेदान नागड़िक होने के नाते इस वीडियो को जाद से यह बाकी आपके दोस्ते फैमिली मेंबर को भी जानकरी मिले तो दोस्तों चलिए दोस्तों में दिखा दे तो सबसे पहले डबलु एचो का जो गाइड लाइन है कि क्या क्या का इंड्रिडियेंट्स लगता है सो पहले आपको पई फॉर्मूला दिखा देता हूं और यह जो ल कि यहां पर कोई आलोवीरा जेल की बात नहीं करें दो फर्मूला दिया गए एक फर्मूला में बोला जा रहे है कि इतनोल 96% लगता है हाइड्रोजन परक्साइट का 3% solution लगता है उसका 98% solution लगता है लास्ट में लगता है जो चौता चीज है वो डिस्टिल वाठा या फिर इसके लिए आपको सिंपली मैंने कुछ इंग्रडियन्स आप देख पार हो यह जो है आपका इसको बोला जाता है इसका रुविन अल्कोहल बोलेंगे तो आपको कोई भी बनीकल उस्टिर वाले आपको दे देगा तो लेकिन इसमें अब खली एक चीज़ ध्यान रिकिएगा आइस्टोप्रोफाइल अल्कोहल जो है यहां पर आप देख सकते हो 70% का है और हमें बोला लेकिन यहां पर देख सकते हो 5-7% का है और जो कि formula के साफसे चाहिए 3% का चाहिए तो इसको में जो dilution है इसको घारापन है उसको में आधा कर दूँगा और last में जो है glycerin है तो glycerin यहां पर देख सकते 98% का glycerin मेरे पास है already तो बस यही तीनों चीज की ज़रूत है यहां पर कोई भी जो है आपको अलोवीरा जहल की ज़रूत नहीं है और यहां पर देख सकते डिस्टिल वाटर है जो कि मैंने गरम पानी उबाल के ठंड़ करके रख दिया है और यहां पर अब देख पड़ एक नॉर्मल स्प्रे है अब करता हूं जो फोड में बोला गएए था 99% कि आईधो पोफाइल आलकोहल का आप लेना है और उसके साथ जुह है आपको पानी मिलाना है तो यहां पर देख सेक्तों दस लीटर का जो है दस लीटर हैंड जो है हैंड सेनिटेजर बनाने का नाप दिया गया है यहां पर देख सेक्तों 7515 ml के बोला गया है और आपको जो है इसमें और भी बोला गया कि हाइडोजन परक्साइड 3% का 417 में और ग्लीसरीन का 98% ग्लीसरीन के 145 में और बाकी जो है यहां पर आपको डिस्टिल वाटर डालना है तो लगबगा आप इसको क्यालकुलेट करोगे तो आपको आपको आठ लीटर जो है आठ लीटर यह टूट कि आपका 75% जो है 75% डालत का आईसो परफाइल आलकोहल आपको सॉलुशन चाहिए 75% का वो चाहिए पास जो है मैंने पहली बताया कि मेरे पास अल्रेडी 70% का जो है आइसो प्रोफाइल एलकोहल है जिसको मैंने बताया था कि आपको रुविंग ना इलकोहल बोलके मिलता है या भी सार्जिकल क्लिनिकल स्प्रीड से नाम से भी यह मिलता है तो दोस्तों यहां पर मुझे पानी मिलाने के ज़रूत नहीं है जो दो लीटर बोला गया था अलग से वह मिलाने के मुझे ज़रूत नहीं है दोस्तों मैं यहां पर 100 ml का एक सेंपल बनने वाला हूं तो 100% सेंपल के लिए मुझे लगेगा 95 ml जो है लगेगा मुझे यह वाला सॉलीशन यह वाला अलकोहल का 3% hydrogen peroxide क्योंकि hydrogen peroxide यहां पर 6% है तो इसको मैं सबसे पहले इसी को मैं काम करता हूं इसका जो डोस है आधा करता हूं तो चारे में लगेगा तो मैं पहले बता जो फॉर्मुला है 95% जो है 95% जो है आपका अलकोॉल लगेगा अगर वह 75% dilute का है तो density का है तो और 4% जो है आपको hydrogen productoid लएगा अगर वह 3% density का है तो और 1% जो है आपका glycerin लएगा तो यहां पे मैंने 2 ml मैंने ले लिया यहां पर देख सकते 2 ml मैंने ले लिया तो 2 ml मैं यहां पर डाल रहा हूँ सबसे पहले तो 2 ml के साथ में 4 परसन लएगा तो 4 ml होता है ना तो यहां पर मैं 2 ml और पानी भी लेता हूँ यह डिस्टिल वाटर है तो इसके अंदर में इंजेक्ट करता हूँ तो इसको मैं अच्छे से मिला देता हूँ तो यह हो गया दोस्तों यह 6 परसन का था तो 6 परसं को में आधा आधा पानी है और aquela है रोगजन पर क्श्टिल मिला के इसको कर दिया मैंने 3 परसन वाला 4 ml का है रोम मुझे देना है यह हो गया मैरा 4 मल का टोटल 2 परसन पानी था और 2 परसन मैंँ है hydrogen peroxide में लया था और अब मुझे यह देना है glycerine का 1 ml मतलब 4% का और 1% मैंने बताता हूँ तो 1 ml मैं यहां पर ले लेता हूँ pure glycerine का मैं नहीं होगे यह glycerine का जो काम होता है दोस्तो यह strip आपका हाथ को जो है soft रखता है और hydrogen peroxide जो है anti-germ, anti-vacterial है तो मैं यहां पर glycerine भी डाल दिया तो अभी दोस्तो जो बचा है वो खाली मेरा isopropyl alcohol डालना बागी है तो फिर इसको मेरा hand sanitizer है वो मेरा बन जाएगा तो चलिए दोस्तो मैं वह भी डाल देता हूँ दोस्तो मैं यहां पर एक चीज़ दिखा देता हूँ कि मेरे पास जो है यह 5 ml वाला है तो time लेगा काफी तो दोस्तो यहां पर देख सकते हूँ मैंने पुरा बना लिया है यह यहां पर 95 ml का मैं दोबरा इंग्रिडेंस बोल देता हूँ 95 ml जो है मेंने आइसरो पोफाइल यालकहुल का जो 70% सवलीशंट जो स्पीड बोल जाते हूँ , ओने डाला है और 1 ml जो है मैंने यह घ्लीसरिन डाला है 98% वाला गलीसरिन डाला है मैंने ठीक है इसका दाम जो है 45 रुपीश का है यह कुछ 100 ग्राम का है और इस में और क्या तो आपने देखा कि इसको मैंने 3% का ऐसे किया कि आधा जो है 2 ml जो है मैंने हाइड्रोजन परक्साइड करा यह वह लो solution दिया और 2 ml मैंने distilled water मिला कि इसको solution को 3% किया तो इस तरीके से 4 ml जो है मैंने hydrogen परक्साइड का solution भी इसमें मिलाया अभी क्या करना है अभी अपको कुछ और कुछ करना नहीं है इसको तीनों को मिला चुके है हम अभी इसको जो है आपको अच्छे से खिलाना है ऐसा और यह अभी ready to use है लेकिन फिलाहल आपको बताना चाहूंगा बेस्ट रेजाल के लिए इसको आप दो दीन ऐसी रहाँ दीजे दो दीन के बाद से आप इसको यूज कर सकते हैं लेकिन एक चीज़ बताना चाहूंगा यह आपके नॉर्मल जो सेनिटराइज होता है न सेनिटराइजर जो होता है जो घारा होता है और थोड़ा सिलिपी हो अपरूब है इसी को आप यूज करें और बहुत सस्ता है जो भी सामान आप देख पर हों यहां पर यह हाइड्रोजन परक्साइड का बीस जो है आपका बता देता हूं यह 100 ml का जो है यह मुझे मिला था केवल 8 रुपे में ठीक है यह 8 रुपे में मिला था और यह 400 ml वाला हो तो दोस्ता आई होब आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए